हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है। और दोस्तों, आज हम लोग ट्रांसलेशन के माध्यम से एक स्टोरी लिखने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों, मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि मेरे जितने भी वीडियोज हैं ट्रांसलेशन पर, सभी वीडियोज को जरूर देखिए। यदि आप स्टोरी के माध्यम से English सीखना चाहते हैं तो StoryWriting through Translation एक प्लेलिस्ट बना होगा, उसे ज़रूर चेक कीजिएगा। वहाँ काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टोरीज और वीडियोज़ हैं। और दोस्तों, गर्मी का मौसम आ चुका है, फैन बंद है, तो आप देख सकते हैं कि हाथों में पसीना आ रहा है, जिसके लिए मैंने एक व्यवस्था की है, एक ग्लव्स लगा कर रखा हुआ है ताकि राइटिंग ख़राब नहीं हो। गंगाराम एक बढ़ई था, तो यहाँ पर लास्ट में था है और इसमें कोई भी मेन वर्ब नहीं है, यानी कि इसमें सिर्फ हेल्पिंग वर्ब यूज होगा। जैसे मैं एक शिक्षक था, I was a teacher. उसी प्रकार गंगाराम एक बढ़ई था, तो यहाँ पर हो जाएगा Gangaram was a carpenter. Gangaram was a carpenter. उसके चार बेटे थे, यानी उसके पास चार बेटे थे। जैसे मेरे पास एक कलम था, I had a pen, तो उसी प्रकार उसके पास चार बेटे थे, यानी he had, he had four sons, उसके चार बेटे थे। उसके सभी बेटे बड़े आलसी थे, तो उसके सभी बेटे यानी कि all his sons, all his sons, और यहाँ पर एक से अधिक है, वर का यूज करेंगे, were very lazy. All his sons were very lazy. वे माता पिता की मदद नहीं करते थे, तो यह भी Simple past tense में है। वे का लिखेंगे they, they did not help अपने माता पिता की, their parents. They did not help their parents, वे अपने माता पिता की मदद नहीं करते थे। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि ग्लव्स भी काम नहीं कर रहा है, पसीना हाथ से बहुत आ रहा है। आपके लिए काफ़ी मेहनत करते हैं, बड़ी मुश्किल से वीडियो बनाते हैं। एक दिन वह जंगल से लकड़ी ला रहा था, तो यह पास्ट कंटिन्यूअस Tense में है। जैसे मैं जा रहा था, I was going, तो एक दिन वह जंगल से लकड़ी ला रहा था, one day he was bringing woods, जंगल से, फ्रॉम द फॉरेस्ट। अचानक एक भेड़िए से उसकी भेंट हो गई। सडनली, यह Simple past tense में वर्ब टू यूज होगा। सडनली ही केम अक्रॉस, अचानक मुलाकात हो जाना कम अक्रॉस कहलाता है। Suddenly he came across a wolf. उसने भेड़िए से कहा, मुझे बादशाह ने भेड़िए को पकड़ने के लिए भेजा है। उसने भेड़िए से कहा, he said to the wolf, मुझे बादशाह ने भेड़िए को पकड़ने के लिए भेजा है। जैसे मैं गया हूँ, I have gone, तो यानी कि has have plus verb three, present perfect tense. तो भेजने वाला कौन है? बादशाह। तो यहाँ पर द किंग से शुरू होगा। The king has sent me to catch the wolf. चुपचाप मेरे साथ चलो। कम अलोंग विथ मी। चुपचाप, साइलेंटली। यदि तुम ऐसा नहीं करोगे तो मैं तुम्हें कुल्हाड़ी से मार डालूँगा। यदि तुम ऐसा नहीं करोगे, तो इसमें देखिए दोनों फ्यूचर में ही है, लेकिन यदि इस तरह के कंडीशनल सेंटेंस रहेगा तो जो पहला सेंटेंस रहेगा, जो पहला कंडीशन होगा, उसे आपको सिंपल प्रेजेंट Tense में बनाना है। जैसे यदि तुम पढ़ोगे तो सफलता पाओगे, तो इफ़ यू स्टडी, यानी इफ़ यू विल स्टडी नहीं, इफ़ यू स्टडी। तो उसी प्रकार यदि तुम ऐसा नहीं करोगे, if you don't do so, if you don't do so, मैं तुम्हें कुल्हाड़ी से मार दूँगा। I will kill you. देखिए आई के साथ सेल लगता है तो आप ये नहीं कहेंगे कि सर आई के साथ तो सेल लगता है, विल का भी यूज कर सकते हैं। और यहाँ एक चेतावनी की तरह है, इसलिए विल का यूज और भी सुटेबल है। I will kill you with the axe. भेड़िए ने उससे पूछा, तुम भेड़िए को क्यों पकड़ना चाहते हो? The wolf Said to him, why do you want to catch the wolf? यदि तुम्हें धन चाहिए तो कृपया मुझसे ले लो। If you want money take it from me, मुझसे ले लो। यहाँ पर आप प्लीज़ भी लिख सकते हैं, कृपया है। Please take it from me. यह सुनकर बढ़ई चुप रहा और भेड़िए ने उसे बहुत सा सोना दे दिया। यह सुनकर यानी hearing this, hearing this the carpenter kept quiet, चुप रहा। एंड द वुल्फ, उसे बहुत सा सोना दे दिया। Gave him lots of gold. दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और बहुत मुश्किल से ये वीडियो बनाया है, काफ़ी गर्मी है, फैन ऑफ करके बनाना पड़ता है ताकि एक्स्ट्रा साउंड रिकॉर्ड ना हो जाए। तो दोस्तों एक एक वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है और मैं आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत करता हूं। तो आप लोग सभी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और यदि आप मेरे वीडियोज़ को देखते हैं तभी मेरा मेहनत भी सफल होगा। All right friends, thanks for watching, have a great day.